दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी Modals के बारे में बारीकी से जानने वाले हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लाइक करें या ना करें कोई दिक्कत नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये वीडियो आप हर एक उस इंसान के पास शेयर करिए जिसे इसकी ज़रूरत है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं auxiliary वर्ब के बारे में। तो दोस्तों, auxiliary वर्ब दो तरह के होते हैं, पहला Primary auxiliary वर्ब और दूसरा Modal auxiliary वर्ब। दोस्तों, Primary auxiliary वर्ब इसके अंतर्गत Be फैमिली मतलब is, am, are, was, were, do family जिसमें do, does, did और Have फैमिली मतलब हैज़, Have, had सहायक क्रियाएं आती हैं और इसका इस्तेमाल मुख्य क्रिया तथा सहायक क्रिया दोनों ही तरह से इस्तेमाल किया जाता है। और ये सहायक क्रियाएं जो है वो tense मतलब काल, number मतलब वचन और person मतलब पुरुष, ये सभी को प्रभावित करती है। अब बात करते हैं Modal auxiliary वर्ब की। दोस्तों, Modal auxiliary वर्ब जो है वो मुख्य क्रिया की प्रवृत्ति को और अधिक स्पष्ट करती है और ये हमारी मनःस्थिति को भी व्यक्त करती है। Modal auxiliary वर्ब के अंतर्गत आने वाली सभी सहायक क्रियाएं काल, वचन, पुरुष इन सबसे प्रभावित नहीं होती है। और आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखना है कि मॉडल वर्ब के साथ हमेशा क्रिया की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला मॉडल वर्ब है can और इसका अर्थ होता है सकना। इसका इस्तेमाल अपने एबिलिटी, कैपेसिटी व स्किल्स मतलब योग्यता और क्षमता को दर्शाने के लिए किया जाता है। Example, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ, I can speak English. इस बात को आप दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, I am capable of speaking English. Next example, मैं तुम्हारी समस्या सुलझा सकता हूँ, I can solve your problem. इस बात को आप इस तरह से भी बोल सकते हैं, I am able to solve your problem. Next example, Ram car चला सकता है या राम कार चलाना जानता है। इस बात को आप कह सकते हैं Ram can drive a car, या फिर आप कह सकते हैं Ram knows how to drive a car. तो दोस्तों, इस तरह से आप अपनी योग्यता या क्षमता को can की मदद से दर्शा सकते हैं। can का इस्तेमाल आज्ञा देने के लिए भी किया जाता है, जैसे तुम जा सकते हो, you can go. इस बात को आप इस तरह से भी कह सकते हैं, you are allowed to go, या फिर आप कह सकते हैं you are permitted to go.
can का इस्तेमाल थ्योरेटिकल Possibility मतलब सैद्धांतिक संभावना को दर्शाने के लिए भी किया जाता है। Example, धूम्रपान से कैंसर हो सकता है। Smoking can cause cancer. दुर्घटना कहीं भी हो सकती है। Accident can happen anywhere. या फिर आप कह सकते हैं accidents are likely to happen anywhere. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है Could, और इसका इस्तेमाल पास्ट एबिलिटी मतलब भूतकाल की योग्यता को बताने के लिए किया जाता है। Example, वह मेरी समस्या नहीं सुलझा सका। He could not solve my problem. मैं समय पर नहीं पहुंच सका। I could not reach at time. जब वह विद्यालय में था तब वह अंग्रेजी बोल सकता था। He could speak English when he was at school. या फिर आप कह सकते हैं he was able to speak English when he was at school. या फिर आप कह सकते हैं he was capable of speaking English when he was at school. दोस्तों, Could का इस्तेमाल लेजर Possibility मतलब कम संभावना को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है। Example, राम ऑफिस में हो सकता है मतलब राम का ऑफिस में होने की संभावना कम है। इस बात को आप कह सकते हैं Ram could be at office. Next example, कुछ भी हो सकता है। Anything could be happen. Could का इस्तेमाल ऑप्टेटिव सेंटेंस मतलब आज्ञा सूचक वाक्य बनाने के लिए भी किया जाता है। और यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि can से अधिक नम्र रूप में बात करने के लिए Could का इस्तेमाल किया जाता है। इसका Example है, क्या अब हम जा सकते हैं? Could we go now? दूसरा Example, क्या मैं तुम्हारी किताबें काम में ले सकता हूँ? Could I use your books? Could का इस्तेमाल क्या करना चाहिए ये बताने के लिए भी किया जाता है। Example, तुम अपना पाठ सप्ताह में कम से कम एक बार तो दोहरा सकते हो। You could revise your lesson at least once a week. Next example, तुम दिन में एक बार तो नहा सकते हो। You could take a bath at least once a day. हमारा नेक्स्ट मॉडल है may, और may का अर्थ भी सकना होता है। May का इस्तेमाल Factual probability या Possibility मतलब तथ्यात्मक संभावना को दर्शाने के लिए किया जाता है। Example, आज वर्षा हो सकती है। It may rain today. इस चीज़ को आप दूसरे तरह से भी कह सकते हैं, जैसे it is likely to rain today, या फिर आप कह सकते हैं it is possible that it will rain today, या फिर आप कह सकते हैं it will probably rain today.
May का इस्तेमाल आप आज्ञा लेने के लिए भी कर सकते हैं, जैसे क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? May I come in. क्या मैं तुम्हारा पेन काम में ले सकता हूँ? May I use your pen. May का इस्तेमाल पर्पस मतलब उद्देश्य बताने के लिए भी किया जाता है, जैसे कठोर परिश्रम करो ताकि तुम पास हो सको। Work hard so that you may pass. May का इस्तेमाल आप गुड विशेस, ब्लेसिंग, होप मतलब शुभकामनाएं या आशीर्वाद देने के लिए भी कर सकते हैं। Example, ईश्वर तुम्हें लंबी आयु दे। May you live long. इस बात को आप दूसरे तरह से भी कह सकते हैं, जैसे I wish you long life, या फिर आप कह सकते हैं I bless you with a long life, या फिर आप कह सकते हैं I extended my God wishes for your long life. Next example, ईश्वर आपको खुश रखे। May you live happily. हमारा अगला मॉडल है might, जो कि may का पास्ट रूप है। इसका इस्तेमाल कम संभावना को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। इस बात को आप Example से समझ सकते हैं। Example है, कल शायद वर्षा हो। It might rain tomorrow. अगला Example है, उसने कठोर परिश्रम किया, शायद वह पास हो जाए। He worked hard so that he might pass. Might का इस्तेमाल कम संभावना को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है, जैसे उसकी पार्टी में आने की संभावना है। He might attend the party. Next example, वह शायद भूखा होगा। He might be hungry. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है will, और यहाँ पर इसका इस्तेमाल इच्छा को व्यक्त करने के लिए किया जा रहा है। चलिए इस बात को कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। हमारा पहला Example है, मैं अगली बार सही करने का प्रयास करूंगा। I will try to do better the next time. Next example, मुझे प्रथम प्रयास में ही सफलता मिल जाएगी। I will succeed in first attempt. Next example, मैं कल तुम्हारी किताब लौटा दूंगा। I will return your book tomorrow. Last example, हम न्याय के लिए लड़ेंगे। We will fight for justice. Will का दूसरा इस्तेमाल संभावना को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है। चलिए इस बात को भी Example से समझ लेते हैं। Example, वह वहाँ जाएगा, मतलब उसकी वहाँ जाने की संभावना है, तो इस बात को हम कहेंगे he will go there.
नेक्स्ट Example, शायद यह वही किताब है जो तुम्हें चाहिए। मतलब यह संभावना है कि जो तुम बुक चाहते हो वो यही है। तो इस बात को आप कहेंगे this will be the book you want I suppose. Will का तीसरा इस्तेमाल आप निमंत्रण देने या निवेदन करने के लिए भी कर सकते हैं। Example, मेहरबानी करके खिड़की खोल दीजिएगा। Will you please open the window. Next example, मेहरबानी करके अपना पेन मुझे दीजिएगा। Will you lend me your pen. Will का चौथा इस्तेमाल आप वादा करने के लिए, आदेश देने के लिए, धमकी देने के लिए या चेतावनी देने के लिए भी कर सकते हैं। Example, अगर आप अपने दोस्त को वादा करते हुए कहते हैं कि मैं तुम्हें एक पेन दूंगा, तो इस बात को आप कह सकते हैं I will give you a pen. Next example, हम दुश्मन को हरा देंगे। We will defeat the enemy. Next example, मैं समय पर अपना गृह कार्य खत्म कर लूँगा। I will finish my homework in time. मैं तुम्हारी सहायता करूँगा। I will help you. Will का इस्तेमाल आप भविष्य की शर्त बताने के लिए भी कर सकते हैं, मतलब कंडीशनल सेंटेंस बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। Example, यदि वह धन कमाएगा तो वह कार खरीद लेगा। If he earn money he will buy a car. Next example, यदि राम कठोर परिश्रम करेगा तो वह पास होगा। If Ram works hard he will pass. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है would. दोस्तों, यहाँ पर would का इस्तेमाल will के पास्ट के रूप में किया गया है। Example, उसने कहा कि वह घर जाएगा, मतलब वह घर जाएगा, यह बात उसने पास्ट में कहा है। तो जब फ्यूचर की बात पास्ट में कहा जाए, ऐसे परिस्थिति में would का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस बात को हम english में कह सकते हैं he said that he would go to home. Would का दूसरा इस्तेमाल आप निवेदन मतलब रिक्वेस्ट करने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे यदि आपको कहना हो कि क्या तुम मुझे अपना पेन उधार दोगे, तो आप कहोगे I request you to lend me your pen. और यही बात को आप would के सहायता से भी बोल सकते हैं, जैसे would you lend me your pen please. दूसरा Example, यदि आपको कहना हो कि क्या आप दरवाज़ा बंद करोगे, तो आप कह सकते हैं would you please close the door. दोस्तों, would का इस्तेमाल आप इनविटेशन या ऑफर मतलब आमंत्रण या सलाह देने के लिए भी कर सकते हैं। Example, क्या आप मेरे साथ भोजन करेंगे? I invite you to have a dinner with me. इस बात को आप would की मदद से भी बोल सकते हैं, जैसे would you please have a dinner with me.
दोस्तों, would का इस्तेमाल आप भूतकाल की आदत को बताने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कहना हो कि जब वह विद्यालय में था तब वह हॉकी में रुचि लेता था, तब आप इसे इंग्लिश में कहेंगे when he was in school he would take much interest in hockey. दूसरा Example, अपने महाविद्यालय के दिनों में मैं प्रत्येक रविवार को भ्रमण के लिए जाता था। In my college life I would go for picnic every Sunday. Would का इस्तेमाल आप काल्पनिक शर्त वाले वाक्य बनाने के लिए, मतलब कंडीशनल सेंटेंस बनाने के लिए भी कर सकते हैं। Example, यदि मैं पक्षी होता तो आकाश में उड़ता। If I were a bird I would fly in the sky. Would का इस्तेमाल आप किसी काम को प्राथमिकता देने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे यदि आपको कहना हो कि मैं भीख मांगने के बजाय भूखा रहना अधिक पसंद करूंगा, तो आप इसे कहेंगे I would rather starve than beg. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है shall, और इसका इस्तेमाल सामान्य भविष्य को बताने के लिए किया जाता है। shall का इस्तेमाल आई और वी के साथ किया जाता है। Example, मैं कल कलकत्ता जाऊंगा। I shall go to Kolkata tomorrow. दोस्तों, shall का इस्तेमाल promise, command, order, threat, warning मतलब वादा, आदेश, धमकी या चेतावनी देने के लिए भी किया जाता है। Example, आपको खाने के लिए थोड़ा और लेना होगा। You shall have some more to eat. तुम दुश्मनों को हरा सकते हो। You shall defeat the enemy. तुम्हें समय पर आना होगा। You shall come in time. तुम कभी भी विद्यालय देरी से नहीं आओगे। You shall never come late in school. Shall का इस्तेमाल सजेशन या ऑफर देने के लिए, मतलब सुझाव या प्रस्ताव देने के लिए भी किया जाता है। लेकिन ध्यान रहे, इससे बनने वाले वाक्य प्रश्नवाचक में होते हैं। जैसे, क्या हम भ्रमण के लिए चलें? Shall we go for picnic? क्या मैं खिड़की खोलूं? Shall I open the window? हमारा नेक्स्ट मॉडल है should, और इसका हिंदी में मतलब होता है चाहिए। इसका इस्तेमाल एडवाइस, सजेशन मतलब सलाह देने के लिए किया जाता है। Example, तुम्हें अब थोड़ा आराम करना चाहिए। You should take some rest now. छात्रों को अपने अध्यापकों का सम्मान करना चाहिए। Students should respect their teachers. तुम्हें कठोर परिश्रम करना चाहिए। You should work hard. Should का इस्तेमाल मोरल ऑब्लिगेशन एंड ड्यूटी मतलब नैतिक दायित्व को बताने के लिए भी किया जाता है।
Example, हमें दीन व्यक्ति की सहायता करनी चाहिए। We should help the needy. बलवानों को दुर्बलों का अपमान नहीं करना चाहिए। The strong should not insult the weak. छात्रों को अध्यापकों का कहना मानना चाहिए। Student should obey teachers. Should का इस्तेमाल लिस्ट के बाद भी किया जाता है, जैसे कठोर परिश्रम करो, ऐसा ना हो कि तुम फेल हो जाओ। इस बात को आप इंग्लिश में कहेंगे work hard lest you should fail. Should का इस्तेमाल भविष्य के शर्तों वाले वाक्यों में क्षीण संभावना मतलब बहुत कम संभावना को बताने के लिए भी किया जाता है। Example, तुम राम से मिलो तो उसे मुझसे मिलने को कहना। If you should meet Ram ask him to see me. Next example, यदि वर्षा हुई तो हमारे अध्यापक जी नहीं आएंगे। If it should rain our teacher will not come. दोस्तों, इन दोनों एग्जाम्पल में शुड का इस्तेमाल बहुत कम संभावना को व्यक्त करने के लिए किया गया है। दोस्तों, शुड का इस्तेमाल संभावना को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है। Example, वह थका हुआ होगा। He should be tired. Ram मेरी परेशानी हल कर देगा। Ram should solve my problem. उसे अभी ऑफिस में होना चाहिए। He should be at the office now. दोस्तों, इन तीनों एग्जाम्पल्स में शुड का इस्तेमाल संभावना को व्यक्त करने के लिए किया गया है। दोस्तों, शुड का इस्तेमाल विनम्र निवेदन मतलब पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए भी किया जाता है। Example, मैं चाहता हूं कि तुम मेरे मित्र की सहायता करो। I should like you to help my friend. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है must, जिसका इस्तेमाल ऑब्लिगेशन, कंपल्सन, नेसेसिटी मतलब बाध्यता, आवश्यकता और अनिवार्यता वाली बात बताने के लिए किया जाता है। Example, तुम्हारा समय पर पहुंचना आवश्यक है। You must reach in time. तुम्हें अब निकलना चाहिए। You must leave now. हमें टिकट लेकर यात्रा करनी चाहिए। We must travel with ticket. दोस्तों, इन सभी एग्जाम्पल्स में बाध्यता, आवश्यकता या अनिवार्यता वाली बात को बताई गई है। दोस्तों, must का इस्तेमाल कंक्लूजन या इन्फरेंस मतलब तर्कसंगत निष्कर्ष निकालने के लिए भी किया जाता है। Example, वह वही होगा। He is sure to be there. या आप कह सकते हैं he is surely there. या आप इसे must की सहायता से भी बोल सकते हैं he must be there.
must का इस्तेमाल स्ट्रॉन्ग प्रोबेबिलिटी मतलब अत्यधिक संभावना को बताने के लिए भी किया जाता है। Example, वह बीमार ही होगा। He must be ill. वह कठोर परिश्रमी होगा। He must be a hard worker. Must का इस्तेमाल प्रोहिबिशन मतलब निषेध को बताने के लिए भी किया जाता है। Example, तुम ऐसा मत करो, अर्थात ऐसा नहीं करना चाहिए। आप इस english में कह सकते हैं you are prohibited to do this. इसे आप must का इस्तेमाल करते हुए भी कह सकते हैं, जैसे you must not do this. Must का इस्तेमाल आवश्यकता मतलब ज़रूरत को बताने के लिए भी किया जाता है। यदि आप कोलकाता जैसे शहर में हैं तो वाहन बहुत ज़रूरी है। If you live in a city like Kolkata, a vehicle is a must. दोस्तों, हमारा अगला मॉडल है ought to. Ought to का इस्तेमाल मोरल ऑब्लिगेशन या मोरल ड्यूटी मतलब नैतिक दायित्वों को बताने के लिए किया जाता है। Example, हमें अपने बड़ों का आदर करनी चाहिए। It is our moral duty to respect our elders. इस बात को आप ought to की मदद से भी कह सकते हैं, जैसे we ought to respect our elders. Next example, हमें ज़रूरतमंदों की सहायता करनी चाहिए। We ought to help the needy. Next modal है used to. दोस्तों, used to का इस्तेमाल भूतकाल की आदत को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। जैसे यदि आपको कहना हो कि वह देरी से सोया करता था तो आप कहेंगे he used to sleep late. दोस्तों, used to का इस्तेमाल हैबिचुअल एक्शन मतलब अभ्यस्तता दर्शाने के लिए भी किया जाता है। Example, वह बीड़ियाँ पीने का आदी है। He is used to smoke the bidis. दोस्तों, हमारा अगला मॉडल है need, और इसका हिंदी में मतलब होता है ज़रूरत होना। इसका इस्तेमाल मुख्यतः नकारात्मक या प्रश्नवाचक वाक्यों को बनाने के लिए किया जाता है। जैसे, तुम्हें वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। You needn't go there. क्या तुम्हें वहाँ जाने की ज़रूरत है? Need you go there. दोस्तों, need का इस्तेमाल ऐसे चीज़ों को बताने के लिए भी किया जाता है जो आवश्यक नहीं है। जैसे तुम्हें कपड़े बदलने की ज़रूरत नहीं है। You needn't to change your dress. Need का इस्तेमाल औपचारिकता दिखाने के लिए मतलब फॉर्मेलिटी दिखाने के लिए भी किया जाता है। जैसे यदि आपको कहना हो कि क्या हमें अपने वाहन साथ ले जाने की ज़रूरत है, तो आप कहेंगे need we take our vehicle with us. दूसरा Example, क्या हमें उसकी इजाज़त लेने की आवश्यकता है? Need we take his permission.
दोस्तों, हमारा नेक्स्ट और लास्ट मॉडल है dare. दोस्तों, dare का इस्तेमाल अपने हिम्मत और साहस को बताने के लिए किया जाता है। Example, हमारा दरवाज़ा खोलने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you open our door. Next example, मेरे पिताजी का सामना करना मेरे बस में नहीं है। I dare not to face my father. Next example, उसकी यहाँ आने की हिम्मत है। He dares to come here.
Okay guys, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ओके दोस्तों, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.